दोस्तों यूपीआई का नाम सुनते ही हमारे मन में सबसे पहले phone pe का नाम आता है, क्योंकि phone pe ही एक ऐसा ऐप है जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है सारे यूपीआई ऐप्स जो उपलब्ध है उन सबके बीच में। दोस्तों कई बार क्या होता है, हम किसी को phone pe से पैसा भेजते हैं या कोई हमें पैसा भेजता है तो दोनों ही परिस्थिति में ट्रांजेक्शन फेल हो सकता है, या तो हमारे अकाउंट में पैसे नहीं आते या सामने वाले के अकाउंट में पैसे नहीं जाते। तो ऐसी परिस्थिति में आप phone pe पर किस तरीके से कंप्लेंट करेंगे, इसका प्रोसेस मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रविंद्र और आप देख रहे हैं Technical Raahi. दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और पास में जो बेल आइकन है उसे दबा दीजिएगा ताकि जब भी कोई मैं वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। जैसे ही आप phone pe ऐप को ओपन करते हैं आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। आपको यहाँ पर जो नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं home, stores, insurance, my money और हिस्ट्री। आपको हिस्ट्री के ऑप्शन में जाना है। हिस्ट्री में आपने जितनी भी ट्रांजेक्शन किए हैं सबकी हिस्ट्री आ जाएगी। आपको जिस ट्रांजैक्शन की आपको कंप्लेंट करनी है, जो ट्रांजैक्शन आपका सक्सेस नहीं हुआ उस ट्रांजैक्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे मैंने एग्जांपल के लिए आपको एक ट्रांजैक्शन के ऊपर क्लिक करके बताया है। जैसे ही मैं कॉन्टैक्ट phone pe सपोर्ट पर क्लिक करूंगा, यहाँ पर आपको बता दूं कि आपको कॉन्टैक्ट phone pe सपोर्ट पर ही क्लिक करना है। तो आपको phone pe बताएगा कि सामने वाले ने आपके खाते में पाँच सौ रुपये भेज दिए हैं और आप अपना स्टेटमेंट चेक कीजिए। लेकिन फिर भी अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है या सामने वाले के अकाउंट में पैसा नहीं पहुंचा है तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। आपको लैंग्वेज में अगर दिक्कत है तो यहाँ से आप चेंज लैंग्वेज भी कर सकते हैं। हिंदी, इंग्लिश, जो भी आप लैंग्वेज प्रीफर करना चाहें उस लैंग्वेज में आप बात कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है कि amount not credited to my account, क्योंकि सामने वाले ने मुझे पाँच सौ रुपये भेजे थे तो मेरे अकाउंट में पाँच सौ रुपये नहीं आए, तो मैंने ये ऑप्शन लिया है कि amount not credited to my account. तो ये कह रहा है कि Ravindra Sharma, the amount should have been credited to your receiver's bank account by now, कि अब तक आपके खाते में पाँच सौ रुपये पहुंच जाने चाहिए थे। Could you please let us know if you have checked your latest bank statement for a credit confirmation. ये कह रहा है कि क्या आपका जो बैंक अकाउंट है उसका स्टेटमेंट लेटेस्ट आपने चेक किया है? हाँ हाँ मैंने चेक किया है और फिर भी अगर पैसा मेरे अकाउंट में नहीं दिख रहा है तो मुझे इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन मेरा तो ये ट्रांजेक्शन सक्सेस है, लेकिन मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ कि yes I have checked my bank statement. जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर लिखा गया thanks for confirming Ravindra Sharma, please do not worry, your money is absolutely safe with your bank and will be deposited into your account by twenty third of September two thousand twenty one. तो इसमें लिखा हुआ है कि आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट बिल्कुल सेफ है और ये तेईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक आपके खाते में जमा हो जाना चाहिए। अब phone pe क्या करेगा, phone pe कॉन्टैक्ट करेगा इस बैंक से, उस मेरे रेस्पेक्टिव बैंक से जिसमें पैसा जाना था, और वहाँ से कंफर्मेशन मिल जाएगा कि ये ट्रांजैक्शन सक्सेस है। मेरा तो ट्रांजैक्शन वैसे ही सक्सेस था, मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बताया है। तो दोस्तों इस तरीके से आपकी कोई भी ट्रांजैक्शन अगर फेल हो जाए phone pe में, सामने वाले के पास पैसा नहीं पहुंचे, आप किसी ऐप पर पेमेंट कर रहे हैं तो आपके खाते से कट जाए, उनके पास नहीं पहुंचे, या जो भी तरीके की दिक्कत आए तो यहाँ से आपको कंप्लेंट करनी है और विद इन फाइव डेज आपकी कंप्लेंट का रिजोल्यूशन हो जाएगा और पाँच दिन के अंदर अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा या सामने वाले के खाते में पैसा पहुंच जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा।